भारत का सबसे बड़ा जेल तिहाड अब नए लूक में दिखेगा बहुत बड़ा बदलाओ होने वाला है इसके लिए सारी त्यारी पूरी कर ली गई है जेल के स्वरूप में बदलाओ को लेकर नकसा भी तयार कर लिया गया है इस काम को अंजाम चरन बद्ध तरीके से दिया जाएगा इससे ना सिर्फ जेल के अंदर की तस्वीर बदलेगी बलकि वहां के कैदियों को भी काफिस सहुलियते प्रदान होगी जेल के अंदर की चार कर रहा है योजना कर्यानित होने पर जेल में भीड के कारण कैदियों के बीच होने वाली समस्याओं को दूर किया जा सकेगा बैरकों का निर्मान चरनबद तरीके से होगा जेल प्रसासन के मुताबिक पहले चरन में जेल संख्या एक, दो और तीन में निर्मान होगा के अलावा रोहनी और मंडोली में जेल परिसर है, तिहाड में 9, रोहनी में 1, तथा मंडोली में 6 जेल है, सबसे पुराना जेल परिसर तिहाड है, जेल संख्या 8 और 9 को छोड़कर यहां की सभी जेलों में पुराने ढाचे वाले बैरक हैं, इनमें अभी केवल भूतल है, पुराना ढाचा के कारण यहां जरूरी सुवधाओं का विस्तार करना संभो नहीं हो पा रहा है, बैरकों में सबसे बड़ी समस्या अत्यदिक भीड के कारण उमस और घुटन का उत्पन होना है, इस उमस के कारण कैदियों के लिए गर्मी और बारिस के दोरान समय बिताना काफी कठीन हो जाता है, इन जेलों की फर्स भी कई तरह से छतिग्रस्त हो चुकी है, बारी सोने पर कई बेरेकों में पानी तक भर जाता है, कुछ बर्स पहले दिल्ली विस्विदाले के छातरों ने तिहाड के कैदियों की समस्याओं पर अध्यान के पस्चा छातरों ने अध्यान के अनुसार जेल में छमता से अधिक कैदियों के कारण उन्हें तनाओ, चिठीडापन, छोटी-छोटी बातों पर गुसा हो जाना, मार पीट जैसी समस्याओं सामने आती है, कई कैदियों को सोने के लिए कम जगा मिलती है, जगह के लिए कैदी आपस में मार कैदी बंद है, यह संखा घटती बढ़ती रहती है, लेकिन औसतन यहां नियुंतम छमता से देड़ गुना अधिक कैदी रहते हैं, जेल परसासन के मुताबिक जेल विस्तार की योजना दो अस्तरों पर है, पहले अस्तर में तिहाड की बैरकों को दो मंजिला बनाया जाना है, वहीं दूसरे अस्तर पर दिली में एक नया जेल परिसर का निर्मान करना है, नया जेल परिसर नरेला में बनना प्रस्तावित है, दोनों ही प्रस्तावों पर काम चल रहा है, लाइफ सिटीज के लिए डेस्क रिपोर्ट